वेलकून समाई दियर इस्टूडेंट इन आवर ओनलाइन क्लासेज एक्शली प्रीवेस जो क्लास हुई थी उसमें हमने एक रिलेशन पड़ा था इलेक्टिक पोटेंशियल और इलेक्टिक फिल्ड में यानि विद्दुद विवाव और विद्दुद छेत्र की तीब रता में और मैंने आपको बताये था पहली बात ये कि फर्स्ट बात इक्वल टू होता है माइनस डीवी अपॉन डी आर अमआ राइट और ये डी आर क्या होता है ए और बी के बीच में एक ऐफेक्टिव सेपरेशन होता है वेफेक्टिव सेपरेशन का मतलब जैसे ए पॉईंट यहाँ है बी पॉईंट वहाँ है तो ए को बी से मिलाएंगे उसके के बाद में आप एक Lee Bon Snoba डालेंगे लम्भ डालने के बाद में जो दोनोंका का डिफ्रेंस आएगा वह यह यानि कोई लेक्ट्रिक को है उसमें ESP on-Hey को ईड़िए को ही एकवाist कैसे मिलाayan यहांसे एक परपेंडिकुलर म्डREY से तो यह d r होता था बात करते हैं कि यहाँ पे जो यह dv upon dr है वो मैं आपको बता के गया था इस dv upon dr को potential gradient या बिभव प्रवनता कहते हैं यानि dv upon dr को यहाँ पे क्या कहेंगे हम बिभव प्रवनता बिभव में दूरी के साथ परिवर्तन की अधिक्तम दर the rate of change in electric potential और maximum rate of change बिभव प्रवनता potential gradient और मैंने बताय था यह तब हम यूज करते हैं जब बिद्दुद छेत्र हमारा कैसा हो समरूप हो अब सपूज आपका बिद्दुद छेत्र समरूप नहीं है non uniform है यहां तो uniform था यानी विद्दुद छेत्र की जो direction है और जो परिमान है दोनों चीज इस्तितिकी सापिक सब जगे एक जैसी थी जिसको हम समान तर रेखाओ के द्वारा बनाते हैं जो समान दूरी पर हम बनाते थे मैं पुराना repeat कर रहा हूं उसके बाद हमने e का एक नया formula देखा था equal to minus del V इसको del operator कहते हैं या grade कहते हैं ठीक है और इसका मतलब होता है del V upon del X I cap plus del V upon del Y J cap plus del V upon del Z K cap question भी हमने solve किये थे example भी solve किया था practice आपको करनी है number third अच्छा यहां से अगर आपको कोई DV का मान find out करवाए तो आप कैसे find out करेंगे एवं DV वराबर cross multiply करतेंगे E dot DR ठीक है अब next देखिए अगर non uniform electric field हो SMN या SM रूप बिद्दूद छेतर हो और आप से electric field निकलवाए तो यह formula एक्जामपल हम बना चुके हैं अब अगर कोई V निकलवाए तो आपको पता होगा बच्चो अवकलन का ultra samaklan होता है ठीक है तो V निकालने के लिए हम E का क्या कर देंगे samaklan कर देंगे इसका क्या कर देंगे हम samaklan कर देखें यदि आपको ऐसा दिया जाए dx एक्वल टू sorry dr एक्वल टू dx i cap plus dy j cap plus dz k cap कितनी direction में काम हो रहा है अब की बार तीन direction में काम हो रहा है यानि यह तो एक विम यह के लिए है 1d के लिए एक विम में और यह 3d के लिए है 2d के लिए 2d के लिए यहां तक आ जाएगा 3d के लिए तीनों आ जाते है समझ में ही मात तो dr वेक्टर यह आपको दिया हुआ है ठीक है और तब अच्छा और e है e वेक्टर है आपका क्या electric field यानि विद्दुद छेत्र अब आपको निकालना है V V निकालने के लिए आपको e dot dr का क्या करना पड़ेगा समाकल पहले हमने अवकलन किया था क्योंकि हम विद्दुद छेत्र निकाल रहेते अब हमको क्या करना पड़ेगा समाकलं करना पड़ेगा क्योंकि हम क्या निकालने वाले है विद्दुद विभव ठीक है ना ये Hyundai condition के लिए है एक विमा में जब परिवर्तन हो रहे है समरूप बिद्दूद छेत्र के लिए यह जब तीनों डारेक्शन में बिद्दूद छेत्र बदल रहा है एस समरूप बिद्दूद छेत्र है ठीक है यह वन डी के लिए एक डारेक्शन में same electric potential जा रहा है same value रहा है यह तीन डारेक्शन में है ठीक है एस समरूप बिद्दूद छेत्र तीनों डिशाओं में जिसकी value x, y, z के according बार-बार क्या हो रही है change हो रही है अब देखें minus e dot dr example के तोर पर जैसे आपको किसी ने दिया e बराबर minus 8 x i cap ठीक है minus 8 x i cap तो आपको निकालना है यहां से v, example से ज़्यादा बैतर समझ जिमाएगा क्या निकालना है v, तो क्या करेंगे v बराबर formula है हमारे पास में e dot dr vector और dr vector का मतलब यह ठीक है value जमाओ minus यह minus तो हमारी तरब से बिबब प्रवणता की यह potential gradient की मैंने आपको direction बताई थी सम बिबब प्रेस्ट के लंवत और निम्न बिबब से उच बिबब की और और विद्दू छेतर की यह electric field की direction equipotential surface जो होते हैं यानि जो सम बिबब प्रेस्ट होते हैं उनके लंवत और उच बिबब से high potential to low potential और यह low potential to high potential that's why we use negative sign no next देखें minus 8x अब DR की जगे आप थोड़ा सा समझना आप थोड़ा सा आपका इस्तर बढ़ा है 12 में बढ़ते हैं आप DR की जगे आप यह सब कुछ लिखोगे तो i cap dot i cap जब करते हो 11th की बात है i cap dot i cap जब करोगे आप dot product जब करोगे इस i cap का y और y और z के j cap और k cap तो इसमें ही नहीं तो इनकी तो बात ही नहीं करनी हमें तो जब आप i cap dot i cap करोगे तो उसकी value कितनी आ जाएगी इधर द्यान दे मैं थुला से समझा देता हूँ x direction में हम एक आंग सदिस unit vector लेते है i cap y direction में लेते है j cap और z direction में हम लेते है k cap इन तीनों के बीच में जो angle होता है वो 90 degree का होता है यह i cap यह j cap और यह aise है k cap यानि i cap यह y cap sorry यह i cap यह j cap और यह k cap तो तीनों के बीच में आप देख सकते हैं angle तीनों के बीच में कितने 90 degree का हमें dot product करना है dot product करते हैं हम a vector dot b vector equal to a b cos theta ऐसी लिखते हैं a का परिमान, b का परिमान a का magnitude, b vector का magnitude और cos theta दोनों के बीच angle अब आपको क्या करना है आपको करना था i cap dot i cap i cap भी यही है और दूसरा i cap भी यही है तो दोनों के भीच angle कितना हुआ 0 degree का अब बेटा i cap का परिमान unit vector है एक आंग सदी से 1 होगा into 1 cos 0 degree ठीक है और cos 0 degree की जो value होती है बताएं ज़रा कितनी होती है cos 0 degree की value 1 होती है तो answer कितना जाएगा 1 लेकिन जब इनके साथ में मैं multiply करूँगा i cap dot j cap या i cap dot k cap तो दोनों के बीच में जो angle आएगा वो 90 degree का हो जाएगा और cos 90 की value कितनी होती है 0 तो कुछ भी नहीं दिखाएगा इसलिए बस cable यहां पर कितना आएगा i cap dot i cap पर होगे तो 1 आएगा तो cable कितना आएगा minus का 8 x minus minus क्या हो जाएगा वहां से plus हो जाएगा तो v equal to 8 भारा जाएगा x का कैसे करेंगा integration power में एक जोड करके power को कहां लिख दें आप कहां बगा दें नीचे x की power यह 1 है उसमें एक power जोड़ा और कहां बगा दिया है नीचे बगा दिया है तो v equal to कितना आगया 4 x square ठीक है कितना आगया v equal to 4 x square यह समाझ में आया है ना i cap dr vector की जगे आप यह सारा का पूरा का पूरा लिख होगे जब dr vector की यह पूरी का लिख होगे तो 1 लेकिन i cap जब dot j cap करोगे तो पूरा का पूरी terms कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी ठीक है ना यह dot product की properties है बैटा दिमाग में तो ऐसे आप v vector निकाल सकते हो सारी चीज सिखा रहा हूँ एक एक चीज आए example से सिखा रहा हूँ ठीक है अब आगे की कहानी सुनो कुछ important notes है जो मैं आपको बताना चाहूँगा पहली बाद देखें अभी जो भी कुछ पढ़ाए उससे हम सीखे क्या है important बात वो देखिएगा जारा अभी अभी हमने E का formula पढ़ा था minus dv upon dr जिसको अगे नहीं ऐसा लिखा जा सकता है सब जानते है v2 minus v1 upon r2 minus r1 ठीक है यह changes ही होता है बिदुद बिवम में change बटे दूरी में change कितना separation है दोनों के बीच में A और B point के बीच में तो v2 minus v1 upon r2 minus r1 अब एक बात बताओ मुझे आप अगर कहीं पर विद्दुद विवाब का मान 0 आ जाता है किसी स्थान के एक बिंदु पर विद्दुद विवाब का मान 0 है एक स्थान है और वहाँ पर electric potential की value आप से कही 0 है तो क्या बिद्दु छेत की तीवरता 0 होगी या नहीं होगी समझ मैं ही बात तो important बात ध्यान से सुन लेना बिद्दु छेत की तीवरता 0 नहीं होगी बिद्दु छेत की तीवरता 0 तब होती है जब कम से कम हमें उस स्थान के कितने बिद्दु ओपर बिद्दु दुआप पता हो दो बिद्दु ओपर बैटा दिमाग में दो बिद्दु ओपर जब बिद्दु दुआप पता रहेगा तो बिद्दु छेत की तीवरता 0 होगी अगर एक बिंदू पर विद्दूत विभाव हमें पता है किसी किसी इस्थान पर विद्दूत विभाव यदि किसी इस्थान के किसी बिंदु पर बिद्धुत बिभाव सूनुन ने है अगर एक पॉंट पर जानकारी है तो आप गण्ना नहीं कर सकते कितने पे चाहिए कम से कम दो पर बिद्धुत बिभाव का मान होगा तो आप यह निकाल सकते हो अगर एक पर विद्दुद विवाव का मान है तो आप यह नहीं निकाल सकते है यदि किसी स्थान के किसी पॉइंट पर विद्दुद विवाव सून्य है तब विद्दुद छेत्र की तिब्रता को यकी गड़ना नहीं की जा सकती समझाई बात विद्दुद छेत्र की तिब्रता की गड़ना है तू वो शिस्थान के कम से कम दो बिंदुओ पर बिद्दुद विभाव ग्यात होना आफशक है ठीक है ना एक सिंगल पॉइंट पर आपको दे दे तो क्या आप कैल्बूलेट कर सकते हो आपको वी टू का मान पता है वी बन का नहीं पता तो क्या यह निकल आ जाएगा बैटा दिमाग में और अगर उस बिंदुद उस इस्थान के सभी बिंदुद विद्दुद विभाव जीरो आजाता है तब हम कह सकते हैं कि विद्दुद शेत की तीवरता जीरो होगी लेकिन एक सिंगल पॉइंट से आप विद्दुद विभाव जीरो आता है तो क्या हमाँ सब जगह बिद्दुद शेतर जीरो होगा तो यह गणना करना संभाव नहीं है कम से कम कितने अपने आप में बहुत मैत्वा रखता है ध्यान रख लेना इन चीजों को पड़े लेना एक अलग चीज होती है इन से सी का क्या है वो तु देखो अगला देखो यदी किसी स्थान के सभी बिंदु ओपर इन पॉंट बाटर सभी बिंदु ओपर बिद्दु बिभाव सून्य है तब वहाँ बिद्दु छेत्र की अब मैं सिंगल पॉंट की बात नहीं कर रहा हूं बिद्दु छेत्र की तिब्रता सून्य होगी यह सब अपने आप में बहुत इंपोर्टन बात है कोई ध्यान नहीं देता है लेगिन आपको कम से कम इन चीज़ों से निसकर्ष तो निकालना चाहिए हम सीखे क्या है और नेक्स धर देखें यदी किसी स्थान पर उल्टा देखना उल्टा बिद्दु छेत्र इलेक्टिक फिल्ड की तिब्रता इल्टेंसिटी ओफ इलेक्टिक फिल्ड सून्य है तब वहां बिद्दुत विभव सून्य होना आवशक नहीं है मतलब E का फॉर्मूला पड़ा हमने माइनस डी वी अपॉन डी आर सपोज E की वैलू जीरो आ जाती है तो ऐसा भी तो हो सकता है V कमान कॉंस्टेंट हो क्योंकि कॉंस्टेंट का वो कलन भी कितना आता है जीरो तो अगर कहीं पर विद्दुत शेतर जीरो हो जाए तो V जीरो ही होगा ये कोई कमपल्सर ही नहीं है जीरो हो भी सकता है और नहीं भी बैटा दिमाग में आप से रूप से जीरो होना ये हम कह नहीं सकते हैं अब क्या पड़ा फिर से समझे ध्यान से अगर किसी इस कोई एक आपको particular palace दे रखा है और आप से कहा वहाँ पर विद्दुत विवाब का मान एक single point पर 0 है तो क्या E 0 होगा तो नहीं हम गढ़ना नहीं कर सकते कम से कम कितने point पर जाए है हमको विद्दुत विवाब electric potential दो point पर हाँ उसके सब point पर ही विद्दुत विवाब 0 आ जाता है हाँ तब हम कह सकते हैं कि वहाँ electric field कितना होगा 0 होगा इच point पर अच्छा उल्टा सोचो अगर कहीं पर विद्दुत शेतर की value 0 है तो क्या वहाँ विद्दुत विवाब electric potential भी 0 होगा no आप शेक नहीं है constant भी तो सकता है क्योंकि constant का अब कलंग कितना होता है 0 क्या आपको मेरी बात चिपक रही है मैं क्या कहना चाहरा हूँ ठीक है if the value of intensity of electric field at a point of a place then the value of sorry I repeat it again if the value of electric potential at a single point of a place then the intensity of electric field cannot be calculated to calculate the intensity of electric field we require minimum we require the value of electric field sorry the value of electric potential at minimum two points of that place uske bar mein if the value of electric potential at each and every point of a place then the intensity of electric field will be 0 if the intensity of electric field is 0 then the value of electric potential may be 0 or not may be 0 it may be constant so what is the value of electric field स्मझवाई बात हो सकता है क्योंकि उसकी वैलू क्या हो सकती है तॉन्स्टेंट हो सकती है जैसे मैं आपको आगे बताऊंगा भी हम एक कंडेक्टिंग स्पेयर रहेंगे जिसके परस्ट पर सारा का सारा आवेस होता है इसलिए वहां बिद्दुद छेतर तो कितना हो यह क्या है कंडेक्टिंग स्पेयर चालक गोला एक्जाम में खूब पूछता है ये कंसेप्ट किलियर करो कंडेक्टिंग स्पेर है अचालक भोला इसके अंदर विद्दुद छेतर की वैलू जीरो है पर विद्दुद विवाब कॉंस्टेंट होता है जीरो नहीं होता है बैठा दिमाग में दिमाग में जो सिंगल पॉंट पर विद्दुद विवाब जो हो 0 आ जाता है तो महां विद्दुद छेतर 0 होगा किए बातों को के लिएर करके चलो पहले पॉइंट में हमने सीखाता कि एक स्थान है उसके एक सिंगल पॉइंट पर विद्दुद विवब क्या है जीरो है तो वहां पर विद्दुद विवब जीरो होगा आपस्यक नहीं है वहां अंदर किसी तरह की कोई आवेस नहीं होता इसलिए वहां पर क्यों रहता है यह सब आगे की बात है फुर्दर मैं आपको समझाऊंगा इसलिए वहाँ पर बिद्दुत छेत्र जो है वो 0 आता है लेकिन बिद्दुत विवव की जो value है वो constant आती है पर 0 तो नहीं होती आई बास समझ में बहुत important points हैं यह अब आगे देखें बेटा सोचना बैट करके अब नेक्स देखें कि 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 को डिववादा बदेखेंस गिवववार लेक्स देखेंस देखेंस औरा विववव को घ्ववव को इसनिववव देखेंस is the potential due to conducting spare ठीक है यानि दूटू कंडेक्टिंग स्पेयर यानि चालत गोले के कारण चालक गोले के कारण बिद्धुत बिभव ठीक है चालक गोले के कारण बिद्धुत बिभव अरे इंग डलवाओ भई इसमा चालक गोले के कारण बिद्धुत बिभव देखें ये चालक गोले के कारण बिद्धुत बिद्धुत बिभव पढ़ने से पहले सबसे पहले एक बहुत कंफुजिंग सा एक कंसेप्ट है जो बच्चों के मन में बना रहता है मैं पहले तो उसको निकालूंगा देखो ये है होलो कंडक्टिंग इसपेयर यानि खोकला पहले समझना है इसको उसके बाद टॉपिक पढ़ेंगे आज खोकला, चालक, गोला ठीक है जब भी इसको कोई चार्ज हम देंगे वो कोई भी मेथड हो सकता है ठीक है तीन मेथड होते हैं कौन-कौन सा एक तो फ्रिक्षन, घर्चन के द्वारा आप इसको आवेज दे सकते हो या दूसरा मेथड होता है आपका प्रेरन इंडक्षन के द्वारा ये पुरानी बाते हैं और तीसरा मेथड होता है आपका चालन विदी के द्वारा ठीक है जैसे आप इसको आवेज दोगे तो पूरा कपूरा आवेज जो है इसके प्रस्ट पर वित्रित होगा पहली बात ठीक अगर आपको वो घुमाए और घुमा करके क्या कह दे सवाल में इसको सॉलिड बना दे सॉलिड कंडेक्टिंग मैं ये बहुत ज़्यादा कंफूजन बना रहता है कोई निकालता नहीं बच्चों के मन में से ये कंफूजन ठोस चालक गोला सब्देश चालक पर कंसंट्रेट करना तब भी कंफूजन नहीं होना है पूरा का पूरा आवेस कहां पर रहेगा प्रस्ट पर रहेगा ये कंफूजन बने रहते हैं ये कोई टॉपिक पढ़ लेते हैं बच्चों को पता ही नहीं देता अलगासा एक्जाम में घुमाया समझ मैं बैठा अगला देखें अगर वो बदल करके ऐसा कर दे देखें जरा होलो इंसूलेटिंग स्फेयर यानि खोकला ध्यान देना अब इसके अंदर कुछ नहीं है खोकला कुछालक गोला अगर वो ऐसा कहे जब कुछ अंदर ही नहीं है तो चार्ज कहां से रहेगा बिना मास के चार्ज रहता है कि पूरा का पूरा चार्ज अब भी कहां रहेगा प्रस्ट पे रहेगा सर्फेस पे रहेगा बिना द्रबमान के बिना मास के बिना पधार्थ के बिना मैटर के आविस का कोई अस्तितु नहीं होता है चार्ज का कोई एक्जिस्टेंस नहीं होता है चार्ज पुरानी वीडियो माँ बता चुका हूँ चार्ज जो है वो एक मैटर की प्रोपर्टी होती है समझमाई बात उस matter का गुण होता है एक पधार्थ का गुण होता है उस पर उत्पन होता है समझमाई बात खुद पधार्थ नहीं है electron electron क्या है electron एक कण है जिस पर आविस electron आविस नहीं है electron तो एक कण है जिस पर आविस पाया जाता है 1.6 गुना 10 दिस टू मैनेस का 19 कुलॉम समझ महीं बाद तो मास नहीं है तो आविस नहीं आ सकता बैटा दिमाग में